बड़े शहर में रहने वाले लोगों को किसी से मतलब नहीं रहता है। अगर किसी तरह की समस्या आ भी जाए तो उनका निवारण वे मिलकर नहीं करते। एक बार की बात है, किसी बिल्डिंग की छत पर पानी की टंकी के पास एक बहुत बड़ा मधुमक्खी का छत्ता लगा हुआ था। उन मधुमक्खियों से सभी परेशान थे, लेकिन उसके निवारण के लिए कोई आगे नहीं आता था। फिर एक दिन कुछ बाहर के लोग आए। उन्होंने वहाँ के रहने वाले लोगों से कहा, हमें जानकारी मिली है ऊपर बहुत बड़ा मधुमक्खी का छत्ता लगा हुआ है। उस छत्ते को हम निकाल सकते हैं। उस छत्ते को निकालने के हम पैसे नहीं लेंगे, लेकिन जो हमें शहद मिलेगी उसे हम ले जाएंगे। उस बिल्डिंग में रहने वाला हाँ कर देता है, यह सोचकर कि मुसीबत तो ख़त्म होगी। फिर वह छत्ता तोड़ने वाला कहता है, आप अपने दरवाजे खिड़की बंद कर लें ताकि मधुमक्खी घर के अंदर ना आ सकें। और ऐसा ही वे उस बिल्डिंग में रहने वाले सभी लोगों से कह देते हैं ताकि किसी को मधुमक्खियों से हानि ना हो। एक घंटे बाद, भाई साहब, हमने वो मधुमक्खी का छत्ता तोड़ दिया है, उससे निकली ये शहद क्या आप खरीदना चाहेंगे? नहीं तो हम बाज़ार में जाकर तो बेचेंगे ही। असली शहद तो मिलती ही नहीं, इसलिए वह पाँच सौ रुपये में थोड़ी सी शहद खरीद लेता है। उस बिल्डिंग में रहने वाले बाकी लोग उस ताज़ी शहद को ज़्यादा से ज़्यादा खरीद लेते हैं। वह बाल्टी भरी शहद उस बिल्डिंग में पूरी बिक जाती है। फिर अगले दिन सवेरे सवेरे जब उस बिल्डिंग के कुछ लोग छत पर पहुंचते हैं तो वे देखते हैं कि मधुमक्खी का छत्ता तो ज्यों का त्यों लगा हुआ है। हम सब लोग बेवकूफ़ बन गए। वो लोग नकली शहद बेच कर चले गए।